जैहिंद दोस्तों जैशिपकाली आज चल गिदम से चित्रकूट फॉल्स के तरफ चित्रकूट फॉल्स देखने के बाद वहीं पर रुख भी सकते हैं और या फिर चल सकते हैं जगदलपूर देखते हैं कैसा रहता है हाला कि दो दिन तबीद थोड़ा नाजुक था एक दिन रेस्ट के यह रास्ता काफी आप अब साइट में जा रहे हैं तो तो हो जाएगा आज की जर्नी या तो 65 किलोमेटर की होगी या फिर 105 किलोमेटर की अगर जगदलपूर गए तो 105 किलोमेटर हो जाएगा और अगर रुख गए और तित्रकुट फाल्स में तो 65 किलोमेटर में निवट जाएगा तो चलते हैं इस जगह से घाड स्टार्ट हो रहा है स्टार्ट हो जाएगा और पता नहीं कितना लंबा होगा इस दर एक मंदिर है छोटा सा मंजारन माता मंदिर हुआ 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 है कि गर्मेज का चक्कर में दो कि ठक गए है कि सुबह के लगबग साड़े दस बज गए और पहाड़ी चड़ाए चल रही है कि अग्यां कि अग्या चल्ड़ी चल रही है आराम से अग्या है कि लगबग अंदेरा हो चुका है और फिलाल मुझे जाना पड़ेगा एक गाउं के तरफ मुझे बोला था चाहर 5-45 किलो मेंटर लोगेशं लुवड़ा तो फिलाल अंदेरा चाहिक अग्या है कर चलते अज राजूर पतारी गुड़ा में एकर रुके है और अलग से हमाओ का खाने का तरीका इन्जॉई करें लाल आज हम रुके हैं आप बलवीर भाय के घर में तो यहां पर खाने का तरीका देखते हैं मैं आते वाक्त थास्ति में यह बहुत वह लोगों को देखा कि ज तो यह पत्ते सी बनाते हैं यह ठाली यह कटोड़ा खाने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं के नाम बोलते हैं सर्गी इसको भी सर्गी बोलते होंगे शरी का पत्ता अच्छा सड पीर का नाम सड करी है रिद सरे के सर्गी का पत्ता पेर का पत्ता ज्यादा बड़ा नहीं होता है पेर चोड़ा रहते है अच्छा मैंने जितने देखें न सब छोटे जोटे देखें तो वहां से चुनके से बनाते बहुत अच्छा है तरीका तो बहुत अच्छा है नाच्रल है बहुत बढ़ी हां कि सो जाए करते हैं फिलाद